नमस्कार, मैं हूं रश्मि किरण और आप देख रहे हैं India time twenty four news. Mohenjodaro Harappa सभ्यता का एक प्रमुख शहर था जो आज के पाकिस्तान के सिंध प्रांत में सिंधु नदी के किनारे करीब पांच वर्ग किलोमीटर के इलाके में बसा था। करीब चार हज़ार साल पुराने शहर की खोज आज से सौ साल पहले हुई थी। उन्नीसवीं सदी से लेकर अब तक हड़प्पा सभ्यता की सैकड़ों जगहों का पता लगाया जा चुका है। आपको बता दें कि mohanjodaro का सिंधी भाषा में अर्थ है मुर्दों का टिला। ये दुनिया का सबसे पुराना नियोजित और उत्कृष्ट शहर माना जाता है। इसके साथ ही सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे परिपक्व शहर भी है। ये ये नगर अवशेष सिंधु नदी के किनारे सखर जिले में स्थित है। mohanjodaro शब्द का सही उच्चारण है mohenjodaro. इसकी खोज राखला दास बनर्जी ने उन्नीस सौ बाईस में की थी। बता दें कि राखला दास बनर्जी का जन्म मुर्शिदाबाद में बारह अप्रैल अठारह सौ पिचासी को हुआ था। वैसे तो उनका नाम राखला दास बंदोपाध्याय है, पर लोग उन्हें आर डी बनर्जी के नाम से बुलाते थे। कोलकाता के प्रेसिडेंशियल कॉलेज में पढ़ाई करते हुए उनकी मुलाकात हरप्रसाद शास्त्री और बंगाल लेखक राम सुरेंद्र त्रिपाठी और तत्कालीन बंगाल सर्किल के पुरातत्व अधीक्षक डॉक्टर ब्लॉक से हुई। इसी समय से राखल दास ने अवशेषों तथा उत्खननों में काम करने का शुरुआत कर दिया था। साल उन्नीस सौ दस में एम ए करने के बाद ये उत्खनन सहायक के पद पर नियुक्त हुए और लगभग एक साल तक इन्होंने कलकत्ता स्थित इंडियन म्यूजियम में काम किया। साल उन्नीस सौ सत्रह में इन्होंने पूना में पुरातत्व सर्वेक्षण के पश्चिमी मंडल के अधीक्षक के रूप में कार्य किया। लगभग छह वर्ष तक महाराष्ट्र, गुजरात, सिंध, राजस्थान और मध्य प्रदेश की देसी सियासतों में पुरातत्व विषय को महत्वपूर्ण काम किए। उनका विवरण annual reports of the archaeology survey of India में उपलब्ध है। mohanjodaro ये शहर पाकिस्तान के सिंध प्रांत में सिंधु नदी के किनारे बसा था। खुदाई में इस शहर के जो अवशेष निकले उसने दुनिया को अचंभ में डाल दिया। इसकी वजह यह है कि mohanjodaro जिस योजनाबद्ध तरीके से बसाया गया शहर था वो आज के समय में भी आसान नहीं है। पांच हजार साल पहले इस शहर में पक्के घर, बड़े स्नान घर और शौचालय थे। ये उस वक्त की सबसे विकसित सभ्यताओं में से एक थी। माना जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के इस शहर में पैंतीस हजार लोग रहा करते थे। ये लोग गणित का ज्ञान रखते थे, तो घर बनाने के लिए ईंटों को भी इस्तेमाल करना इनको आता था। आर्कियोलॉजिस्ट को ऐसे सबूत मिले जिससे पता चलता है कि सिंधु घाटी के सभ्यता के लोग खेल कूद और गाने बजाने के काफी ज्यादा शौकीन थे।
मेडिकल में भी इसका ज्ञान शानदार है, यहाँ तक कि इनको नकली दांत भी लगाने आते थे। इसके साथ ही चित्रकारी करना, सिक्कों का चलन और कई धातुओं के बर्तन इनके पास थे, जिनके आधार पर कहा जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता बेहद विकसित थी। इस्लामाबाद पाकिस्तान की विशेषज्ञों की एक टीम ने mohanjodaro स्तूप की एक दीवार से तांबे के सिक्कों से भरे एक बर्तन की खोज की। इस बर्तन में पांच किलो से ज्यादा वजन के सिक्के भरे हैं। बताया जाता है कि ये सिक्के कुषाण कालीन हैं। mohanjodaro में इससे पहले भी इस तरह के सिक्के मिल चुके हैं। उन्नीस सौ इकतीस में एक टीम ने यहाँ खुदाई करके चार हजार तीन सौ अड़तालीस तांबे के सिक्के निकाले थे। mohanjodaro को पांच हजार साल से पुराना शहर माना जाता है, जो विश्व के धरोहर स्थलों में से एक है। वहीं mohanjodaro के बारे में ये भी कहा जाता है कि बहुत से रहस्य और बड़ा खजाना इस जगह के नीचे छुपा हुआ है। सिंधु घाटी के अवशेषों को देखने से साफ है कि यहाँ रहने वाले लोग काफी संपन्न थे और उनके पास काफी धन दौलत रहा होगा। खुदाई में निकलते सिक्के भी इस तरफ इशारा जरूर करते हैं। इसके छोटे से हिस्से की खुदाई की गई, जिसमें एक बार फिर तांबे के सिक्के निकले। संपत्ता और ज्ञान दोनों एक सभ्यता के पास थे। ऐसे में कहा जाता है कि एक शहर में बड़ा खजाना दबा हुआ है। सिंधु सभ्यता घाटी के नष्ट होने का कारणों के बारे में कई बातें कही जाती हैं। इसमें कई तथ्य रखे जाते हैं। कुछ विशेषज्ञ हिंदू के विनाश का कारण प्राकृतिक आपदा और जलवायु में बड़े बदलाव को मानते हैं। सिंधु नदी में आई बाढ़ की वजह से इस सभ्यता के नष्ट होने की बात भी कही जाती है। कुछ वैज्ञानिक यहाँ से निकले नर कंकाल के आधार पर इसके विनाश का कारण किसी बड़े विस्फोट को भी मानते हैं। वही कोई महामारी फैलने की भी इस सभ्यता के नष्ट होने की वजह मानते हैं। आपको बता दें कि mohenjodaro सभ्यता पर कई रिसर्च हुई है, तो वहीं बॉलीवुड में फिल्म भी बन चुकी है। इस फिल्म में ऋतिक रोशन मुख्य किरदार में नजर आए थे। फिल्म में भी दिखाया गया कि किस तरह से उस सभ्यता के लोग खेती बाड़ी से लेकर रहन सहन तक की काफी व्यवस्थित थे। mohenjodaro के पुरातत्व को महत्व देखते हुए यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर की सूची में भी रखा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India time twenty four news.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।